Hello everyone, welcome to Vedath NEET. मैं हूँ आपकी मधुदी और आज की जो वीडियो जो होने वाली है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, बिकॉज मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं जो है आप बच्चों के लिए, मैं आप बच्चों के लिए एक प्रोग्राम लेकर आने वाली हूँ जो कि आपके नीट की प्रिपरेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। देखो, अभी कुछ दिनों से क्या है ना कि कई बच्चे ऐसे हैं जो कि इंस्टाग्राम पे, टेलीग्राम पे, हमारे यूट्यूब के वीडियो के कमेंट बॉक्स में वहाँ पे बहुत ज़्यादा जो है उनकी क्वेरीज आ रही है। जैसे कई बच्चे ऐसे हैं जो मुझसे पूछते हैं कि दी एक्चुअल में ये सर्टेन टॉपिक जो है वो क्या होता है, कुछ अलग अलग उनकी सिंपल सी बात है, बीइंग अ स्टूडेंट उनकी अपनी डाउट होती है। उनमें से मोस्ट ऑफ द बच्चे ऐसे होते हैं, यूँ कहो कि अगर मैं एक एवरेज अगर बताऊँ तो 70 टू 75% बच्चे ऐसे होते हैं जो कि ऑफलाइन इंस्टीट्यूट से होते हैं। बच्चे पर्सनली जो है वो नाम लेकर के बताते हैं, ऑब्वियसली मैं नाम नहीं लूँगी, बट वो सामने से बोलते हैं कि दी मेरे को यहाँ प्रॉब्लम हो रही है, मैं फर्दर यहाँ पे भी क्लास कर रहा हूँ बट मेरे को चीज़ें समझ में नहीं आ रही है। ऑनलाइन में वही चीज़ है कि टीचर जो है, मैं जब कमेंट करता हूँ तो टीचर कई बार देखते हैं, कई बार नहीं देखते। ऑफलाइन की बात है तो कभी कभार जो होता है वहाँ पे तो टीचर से पर्सनल इंटरेक्शंस भी जल्दी नहीं हो पाते, या फिर थोड़े बहुत के लिए भी होते हैं तो टीचर बोलते हैं ओके दूसरे बैच में आ जाओ, या फिर ये कर लो, ये भाई देख लो, उससे पूछ लो, तो इस तरह का होता है। तो बच्चे जो है इस तरह के प्रॉब्लम जो फेस कर रहे हैं, इसके रिगार्डिंग जो है बेटा मुझे पता है कि आप में से मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट जो है इस तरह की प्रॉब्लम से आप भी जो है वो जूझ रहे हो और आप भी चाहते हो कि आपको कोई ऐसा मिल जाए जो आपके इन सभी प्रॉब्लम की सॉल्यूशन जो है आपको दे दे। देखो, प्रॉब्लम की बात तो हर कोई कहता है, हर कोई कहता है कि बेटा हम तुम्हें मेंटोरशिप ग्रुप देंगे, मेंटोरशिप ग्रुप प्रोवाइड करवाएंगे जहाँ पे हम हमारे बेसिकली हमारे मेंटोर्स तुमको मतलब जो है गाइड देंगे। जहाँ पे सिंपली बात है, समझो इस बात को कि मेरा मानना ये है कि मेंटोरशिप का मतलब ये है जहाँ पे स्टूडेंट और जो मेंटोर जो हैं उनके बीच एक पर्सनल कम्युनिकेशन होनी चाहिए। Personal communication in the sense of कि जहाँ पे बच्चा अपनी डाउट खुद अपने मुंह से जो है अपने मेंटोर को बोले और मेंटोर जो हैं वो उनके डाउट को सुनते हुए जो भी उसके लिए सूटेबल सॉल्यूशन हो सकता है वो उसको प्रोवाइड करे। Vedath NEET आप बच्चों के लिए लेकर आया है Vedath Mentorship Program, जिसके कुछ बेनिफिट्स हैं जो कि मैं आपको पहले बता देती हूँ। ठीक है, क्या बेनिफिट है इसमें? पर्सनल मेंटोरशिप मिलेगी जिसमें आपको हैंड रेज कॉलिंग फीचर्स मिलेंगे, जहाँ पे आप और मैं हम दोनों ही एक दूसरे से बात करेंगे। मतलब आप बच्चे हैंड रेज सिस्टम का इस्तेमाल करके आपकी जो भी डाउट है वो आप मुझसे पूछोगे कॉल के थ्रू और मैं आपको जवाब दूंगी। आपके जो भी डाउट होंगे, जो भी प्रॉब्लम होंगे उसको मैं सॉल्व करूंगी, ना कि कोई और। आप मुझसे पढ़ रहे हो तो आपकी डाउट को क्लियर करने की जिम्मेदारी मेरी है। यहाँ पे कहा गया कि यह सेशन जो है ये आपके एटलीस्ट वीक में दो बार तो कंडक्ट होंगे ही, और एज पर रिक्वायरमेंट अगर मान लीजिए ज़रूरत पड़ती है तो हो सकता है इसको और बढ़ाया भी जाए, ठीक है। चलिए इसके अलावा अब जब बात करें हमारे जो बेनिफिट होने वाली है वह है ऑडियो रिवीजन। मैं आपको बता दूं कि NEET preparation के फील्ड में फर्स्ट टाइम हम लोग जो है यानी Vedath NEET बेटा आप बच्चों के लिए लेकर आया है ऑडियो रिवीजन, जहां पे आपको जो क्लास जो मिल रही है, ठीक है, उस क्लास की ऑडियो समरीज आपको अवेलेबल करवाई जाएगी Vedath Learning के ऐप पे, जिसकी मदद से आप अपनी स्टडी जो है बेटर तरीके से कर सकते हो। रिवीजन बेसिकली आपकी बहुत अच्छी तरीके से होने वाली है, ठीक है, क्योंकि जाहिर सी बात है वीडियो लेक्चर की लेंथ बहुत ज़्यादा हो जाती है और रिवीजन जो है आप थोड़ा सा आप भी कतराते हो, कई बार टू एक्स पे ऐसे करके आप देखते हो, तो इससे बढ़िया यहाँ पे है कि आपको जो है ऑडियो रिवीजन मिलने वाली है, जिसे आप बिल्कुल कान में हेडफोन लगा के गाना सुनते हो ना, बिल्कुल उस तरीके से आप बड़े ही आराम से अपनी रिवीजन जो है वो कर लोगे, ठीक है। इसके बाद जो आपकी यहाँ पे स्टडी टिप्स की अगर बात की जाए तो ध्यान देंगे कि किस त-, आज के समय में देखो, जब आपके पेपर लीक की बात चली थी, इस बीच में कई बच्चे ऐसे थे जिन्होंने इन सब मैटर में उलझ के अपना टाइम जो है बहुत कीमती टाइम उन्होंने वेस्ट कर दिया। ओके, पता है नतीजा क्या निकला? कुछ नहीं। अगर देखा जाए तो नतीजा एक तरह से बोल दूं कि कुछ नहीं निकला ना। तो सिंपल सी बात है, इन तरह, इस तरह के जो मामले हैं बेटा, भाई ऐसा नहीं है ना कि आज पहली बार हो रहे हैं और ये गारंटी आपको सुप्रीम कोर्ट ने दे दी है कि आगे नहीं होगी। नहीं बेटा, हो सकते हैं ना। और ऐसे सिनेरियो जब हो आपके सराउंडिंग में तो आपको किस तरीके से अपनी स्टडी को मेंटेन करनी है, आपको किस तरीके से पढ़ाई करनी है कि आप एटलीस्ट 650 प्लस मार्क्स जो है वो इस कट थ्रोट कंपटीशन में आप लेकर आएँ। क्योंकि देखिए, मानो या ना मानो, आपको पूरी दुनिया को लेकर नहीं चलना है। Being a individual, being a single student, आपको ये सोच के चलना है, ये सोच के तैयारी करनी है कि मेडिकल कॉलेज में जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज है उसमें एक सीट कम से कम आपके नाम की होनी चाहिए, बस ये मान के चलो और ये मान के पढ़ाई करो। क्योंकि जब ये मान के पढ़ाई करोगे ना तो आप इधर उधर के उलझनों में, इधर उधर के जो फालतू के जो झंझट होते हैं इसमें नहीं फंसोगे। ओके, चलिए आगे बात करते हैं कि यहाँ पे आपको इफ़ेक्टिव स्ट्रैटेजी जो है, यहाँ पे आपको इफ़ेक्टिव स्ट्रैटेजी जो है जो आपके टॉपर्स यूज़ करते हैं और जो साइंटिफिकली प्रूवन है कि किस तरीके से बीइंग अ स्टूडेंट एक अच्छे मार्क्स को स्कोर करने के लिए कैसे आपको पढ़ाई करनी चाहिए, ये सारे स्टडी टिप्स आपको दिए जाएंगे। ओके, इसके बाद बात करते हैं स्टडी शेड्यूल की, जिससे कि आप अपनी परफॉर्मेंस को बेटर बना सकते हो। यहाँ पे आपको एक आइडियल शेड्यूल जो है, मतलब स्टडी शेड्यूल आपको प्रोवाइड की जाएगी, जिसकी मदद से आप जैसे आप उसको फॉलो करोगे यह आपके नीट के प्रिपरेशन के लेवल को भी बूस्ट करेगा, साथ में आपको आपके ड्रीम मेडिकल कॉलेज को पाने में आपकी बहुत ही मदद करेगा। ओके, फिर बात करते हैं डेडिकेटेड ग्रुप की, जहाँ पे आपको क्या करनी होगी, आपको जो भी डाउट आते हैं आप क्या करेंगे, आप वहाँ पे पोस्ट कर देंगे। देन आफ्टर हमारी टीम जो है या मैं ही हूँ, आपको एज सुन एज पॉसिबल आपको रिप्लाई कर दूँगी। इसके बाद बात आती है extra mind draining tricky question. जैसे कई बार सुनो, ऐसे समझो नीट की एग्ज़ाम और एकेडमिक एग्ज़ाम जो होते हैं एक दूसरे से बहुत अलग है। कई बच्चों के ऐसे सवाल होते हैं जो कि खासकर ड्रॉपर बच्चे जो बोलते हैं कि दी मेरा ना क्लास ट्वेल्थ में मेरा नाइन्टी परसेंट था, नाइन्टी फाइव परसेंट था, बट मेरा नीट में ना अच्छा मार्क्स नहीं आ रहा है। बेटा तुम ये समझो, तुम ये समझने की बोलते हैं ना कोशिश ही नहीं कर रहे हो कि आपके जो नीट के जो एग्जामिनेशन है और जो एकेडमिक एग्जामिनेशन जो आप देते हो ये दोनों ही अलग है। देखो आपको एकेडमिक एग्जामिनेशन में क्या करना होता है, पैराग्राफ लिखने होते हैं, है ना, एक क्वेश्चन का जवाब आपको जो है पैराग्राफ में देना होता है। बट अगर नीट एग्जाम की बात की जाए तो उसमें क्या होता है कि आपके पास जितना नॉलेज है उस नॉलेज के बेसिस पे आपको कंक्लूजन निकालना होता है और कंक्लूजन निकाल करके आपको गिवन क्वेश्चन के एंड रिजल्ट पे आपको पहुंचना होता है। मतलब कि इसमें कई लोग तो शुरुआत में ऐसे भी खेल खेलते हैं ना, बोलते हैं कि यार अरे चार गोले ही तो, चार गोले में से एक ही गोले तो लगाने हैं और इसको जो है उतनी ज़्यादा जो है इम्पोर्टेंस नहीं देते। जबकि आपको समझना चाहिए कि देखो अगर जहाँ लिखने की बात आती है तो लिखने का अगर आप थोड़ा बहुत फॉर्मूला भी अगर लिख के आ जाओगे तो आपको जो है नंबर वहाँ मिल जाते हैं। जैसे मान लो आप ट्वेल्थ के एग्जाम दे रहे हो, वहाँ पे अगर आप फॉर्मूला लिख दिए, डायग्राम बना लिए, आपको नंबर मिल जाते हैं। लेकिन नीट में ऐसा है क्या? नीट में अगर मान लो कोई क्वेश्चन पूछा गया और उसके रिगार्डिंग आपको जो पूरा स्ट्रक्चर आपको याद है, आपको उसके रिगार्डिंग जो भी आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो सब याद है, तो फिर आपको नंबर नहीं मिलेंगे। क्यों? क्योंकि जो क्वेश्चन आपसे पूछा गया है उस क्वेश्चन का एक ही आंसर होने वाला है और आपको उसी आंसर को टिक आउट करना है। इससे बात से कोई फर्क नहीं पड़ता, इस बात से एग्जामिनर को भी कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपने कितना पढ़ा है, कितना मेहनत किया है। एंड ऑफ द डे जिस दिन आपकी एग्जाम होगी आपको चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन को टिक करना है, जिसमें एक ऑप्शन जो है आपकी करेक्ट होगी। अगर करेक्ट हुआ तो मार्क्स मिलेंगे, नहीं हुआ तो नहीं मार्क्स मिलेंगे। ओके, तो इस वजह से आपको बेटा यहाँ पे extra mind draining tricky question दिए जाएंगे, जिससे कि आपकी सोचने समझने की जो क्षमता है ना वो और बूस्ट हो सके, और साथ में आप जो है ना एग्जाम टाइम का जो प्रेशर होता है ना वो आप हैंडल कर सको और इसमें आपको मदद मिले। ओके, देन बात करते हैं जो सेवन्थ हमारी बेनिफिट है वह है टेस्ट सीरीज डाउट। जैसा कि आप जानते हो कि Vedath NEET आप बच्चों के लिए टेस्ट सीरीज लेकर आने वाला है, जिसके रिगार्डिंग मैं बहुत ही जल्दी एक शॉर्ट वीडियो आपके लिए अपलोड कर दूंगी। ओके, तो यहाँ ध्यान दीजिए कि जब टेस्ट सीरीज़ की जब मैंने बात करी तो जब आप टेस्ट सीरीज़ में क्वेश्चन जब आप सॉल्व करोगे, जाहिर सी बात है कि वहाँ पे मैंने आपको बोला है कि टेस्ट सीरीज़ के साथ साथ आपको जो है उसके रिकॉर्डेड सॉल्यूशन भी मिलेंगे। ओके, बट बेटा कई बार ऐसा होता है ना कि रिकॉर्डेड सॉल्यूशन जब आप देखते हो, सर्टेन मान लो कोई भी टॉपिक ऐसा आ गया कि आपको जो है वो समझ में ही नहीं आया, तो नहीं समझ में आया तो वह डाउट आप यहाँ पे हमसे पूछ सकते हो कि दी मेरे को यहाँ पे पर्सनली यहाँ पे मेरे को डाउट है जो कि रिकॉर्डेड क्लास जो आपने सॉल्यूशन जो प्रोवाइड करवाया था उसमें मेरे को समझ में नहीं आया, तो वो डाउट भी बेटा यहाँ पे आपकी क्लियर कर दी जाएगी। लेकिन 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 एक छोटी सी प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम नहीं बल्कि मैं अपनी तरफ से ये क्लियर कर देना चाहती हूँ। कई बच्चे ऐसे होते हैं जो इधर उधर का कहीं का भी आप ये क्वेश्चन लेकर आ जाते हो। फॉर सपोज़ कि आप यहाँ पे मेरे से डाउट सेशन आप ये ले रहे हो, ओके, आप अटेंड कर रहे हो, लेकिन आप किसी आ, कोई पर्टिकुलर कोई इंस्टीट्यूट का आप डाउट लेकर आ रहे हो और बोल रहे हो दी मेरे को ये बता दो वो बता दो, जाहिर सी बात है उन्होंने किस तरीके से रिप्रेजेंट करा होगा, किस तरीके से बताया होगा, उनकी जिम्मेदारी मैं नहीं ले सकती ना बेटा जी। तो यहाँ पे सिंपल सी बात है, आपकी एनसीईआरटी बुक का है, ओके, आपके नीट में आया हुआ वो क्वेश्चन है, इस तरह की डाउट, या फिर मैंने अगर मान लो पढ़ाया है और उसमें अगर आपको कोई डाउट आ रही है, इसके रिगार्डिंग अगर आपको कुछ डाउट होती है तो आप वो मुझसे पूछें, मैं बहुत ही बेहतरीन तरीके से वो डील करने की कोशिश करूंगी और मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि आपकी डाउट जो है वो पूरी तरह से क्लियर हो जाए। ओके, चलिए अब बात करते हैं क्लास रिलेटेड डाउट। जैसे कि यहाँ पे आप जानते हो कि यूट्यूब पे आपको जो क्लास जो मिल रही है वो एब्सोल्युटली फ्री मिल रही है। ओके, तो आप जो यहाँ पे जब क्लास कर रहे हो तो इस क्लास के दौरान कई बार ऐसा होता है, देखो कई बार बच्चे ग्रुप में जो है आप देखोगे कि कमेंट में बच्चे जो है बेटा वो कमेंट करते हैं, वहाँ पे डाउट पूछते हैं, बट कई बार ऐसा होता है कि जितना पॉसिबल हो सकता है मैं उतना जवाब देती हूँ, बट अगर आप चाहते हो कि नहीं दी वहाँ पे आपने ना कमेंट में ना जवाब आपने दिया तो था बट मेरे को ना समझ में नहीं आया, तो जब आप मेरे से बात कर रहे होगे उस दौरान वह डाउट जो आप पूछोगे तो भी मैं वो डाउट आपको क्लियर करूँगी, मना नहीं करूँगी कि अरे नहीं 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 तुम ना जा करके ना वो वीडियो देख लो, मैं तो एक बार बता दिया, मैं नहीं बताने वाली, नहीं ऐसा नहीं होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और मूव करते हैं हमारे नेक्स्ट बेनिफिट की तरफ, जिसमें आती है वीकली क्विज। यहाँ पे बेटा टाइम टू टाइम आपके लिए जो है यहाँ पे क्या किया जाएगा, वीकली जो है टेस्ट जो है वह कंडक्ट करवाई जाएगी। ओके, बेसिकली ये क्विज होगी जिसमें आप लोग को शॉर्ट टाइम में, बिल्कुल शॉर्ट टाइम में आपको क्या करनी है, आंसर देनी है। ओके, तो इससे क्या होगी कि आपके अंदर आंसर सॉल्विंग एबिलिटी जो है वो डेवलप हो पाएगी, क्योंकि मानो या ना मानो जो बंदा इस बेसिस पे अगर प्रॉब्लम सॉल्व करता है तो उसके जो प्रॉब्लम सॉल्व करने की जो बोलते हैं ना उनकी जो लेटेंसी है ये बढ़ जाती है, उनकी क्षमता जो है वो बढ़ती जाती है। जैसे कि एग्जामिनेशन में आपकी 180 क्वेश्चन आते हैं तो जाहिर सी बात है ना आपको जो टाइम प्रोवाइडेड जो होते हैं वो उसी के हिसाब से दिए जाते हैं, तो आपको वन मिनट के अंदर में ही आपको कोई क्वेश्चन को सॉल्व करना है और ये टाइम जितना छोटा हो, मतलब टाइम ड्यूरेशन जितना कम हो उतना ही ज़्यादा अच्छा होगा आपके लिए। ओके, इसके बाद लास्टली आती है माइंड मैप्स एंड चार्ट, जहाँ पे आपको कई सारे माइंड मैप्स, चार्ट्स और फिर कई जो ऐसे टॉपिक्स होते हैं या फिर आप बोल लो कि कई ऐसे टर्म्स होते हैं जिनको याद करने के लिए आपको निमोनिक्स की ज़रूरत होती है ताकि आप उसको बेटर तरीके से याद कर सको, ये सभी आपको इस प्रोग्राम में मिलने वाले हैं। ओके, अच्छा, अब एक चीज़ ध्यान दीजिएगा कि आपको जितने भी ये रिसोर्सेज जो हैं, जो भी मैंने आपको सिंपली प्रोवाइड जो करे बेनिफिट जो मैंने आपको बताया, ये सभी बेनिफिट जो है वह आपके नीट के प्रिपरेशन में बहुत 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 ज़्यादा आपकी मदद करने वाले हैं। तो ये आपके पास एक तरह से एक बेहतरीन सी अपॉर्चुनिटी है मैं कहूँगी, जिससे कि आप वेदत के साथ जुड़ करके आप अपने नीट के एग्जामिनेशन के प्रिपरेशन जो है वह बेहतरीन तरीके से कर सकते हो। अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई और अगर इन्फॉर्मेशन चाहिए, किसी तरह की डाउट है, तो आप जो है सब आप जो है यहाँ पे नंबर जो दिख रही है, ध्यान दीजिएगा बेटा, इस पर व्हाट्सअप करें, आप बहुत अच्छे तरीके से जो है आपको जवाब जो है वह दिया जाएगा, आपके डाउट को सॉल्व किया जाएगा, ठीक है। तो इस नंबर को जो है नोट डाउन कर लेंगे और साथ में जब आप इस लिंक को, यहाँ पे जो आपको लिंक दिखाई दे रही है, जब आप इस लिंक को आप क्या करेंगे, क्लिक करेंगे, देन आपके सामने बेटा इस तरह का एक इंटरफेस जो है वह खुल जाएगा। ध्यान से देखिएगा, ये इंटरफेस है, ठीक है, जहाँ पे कुछ एफ ए क्यूज़ वगैरह भी डाले हैं। तो देखो जितना हो सकता था इसके बारे में जितना कुछ बताया जाना चाहिए था मैंने सारी चीज़ें बता दी, लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट है तो वो भाई व्हाट्सएप नंबर तो आपको दिया ही गया है, आप ज़रूर उस पर आइए और पूछिए क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ पे आपको बेटा प्लान्स जो है वो अवेलेबल है, ध्यान से देखिएगा। इस प्लान की जो प्राइस हो फॉर वन मंथ 199 थी, ठीक है, जिसे अभी डिस्काउंट करके बेटा आपको 79 रुपीज़ पर मंथ में दिया जा रहा है, जो कि मंथली प्लान है, ओके। वहीं अगर बात की जाए क्वार्टरली प्लान की, जो कि थ्री मंथ की थी, ये आपकी प्राइस इसकी कितनी थी, 599 थी, जो कि अभी आपको डिस्काउंट प्राइस में मिल रही है 147 में। वहीं सिक्स मंथ की अगर बात की जाए तो 1199 में थी और अभी डिस्काउंटेड प्राइस के बिहाफ में आपको मिल रही है 298 में। वहीं आपके एक साल की जो प्रोग्राम की बात की जाए तो ये थी आपकी twenty four twenty four hundred ninety nine rupees की थी और ये अब जो है आपको डिस्काउंटेड प्राइस में मिल रही है जो कि five ninety nine for one year. ध्यान दीजिएगा, जिस दिन से आप इनरोलमेंट लोगे उस दिन से एक साल की गिनती होगी। ऐसा नहीं कि भाई हम जो है अप्रैल में हमने स्टार्ट करा तो अप्रैल से तो होता है ना, तो ऐसा कुछ नहीं है। जिस दिन आप जो है इनरोल लोगे, इनरोलमेंट लोगे, उसी दिन से आपकी जो है एक साल की काउंटिंग जो है वो शुरू होगी। और साथ में यहाँ पे एक और बेनिफिट है, और वो बेनिफिट ये है बेटा कि जब कभी, जब कभी in the future, in the future जब वेदत जो है, Vedath NEET अपने तरफ से कोई अगर मान लो कि पेड जो है कोर्स अगर लाता है, ठीक है, कोई भी पेड कोर्स लाता है, आप उस पेड कोर्स को अगर आप ज्वाइन करते हो, ठीक है, अगर आप उस पेड कोर्स को ज्वाइन करते हो और उस दौरान अगर मान लीजिए कि आपकी ये मेंबरशिप जो है वो वैलिड है, मान लीजिए कि ये मेंबरशिप उस टाइम तक वैलिड है, तो जब आप कोर्स लोगे ना उसमें से ये जो प्राइस है, ये जो प्राइस जो आपने पेड करा था, यह प्राइस जो है वो माइनस हो जाएगी। फॉर सपोज एग्जांपल के लिए मैं आपसे बात कर रही हूँ कि अगर मान लीजिए कि हमारे किसी प्राइस का, हमारे किसी कोर्स का प्राइस मान लीजिए कि एट थाउजेंड है, तो जब आप ये जब आप ये कोर्स को परचेस करेंगे उस दौरान अगर मान लीजिए कि आपकी ये मेंबरशिप अगर वैलिड है, उस दौरान इस प्राइस में से सिक्स हंड्रेड रुपीज़ जो है वो क्या हो जाएंगे, माइनस हो जाएंगे, और माइनस करके जो अमाउंट होंगे वही अमाउंट आपको पेड करना होगा। यानी इस हिसाब से आप देख सकते हो तो आपकी ये मनी जो है कम्प्लीटली सिक्योर है। और बीइंग ए बड़ी सिस्टर मैं आपसे यही कहूँगी कि बेटा देखो, एक मंथ दो मंथ की ये जो चीज़ें हैं ना, ये जल्द ये कब बीत जाते हैं पता भी नहीं चलता, ठीक है। तो अगर आप चाहते हो इफेक्टिवली और सीरियस हो कि नहीं दी मेरे को ना सच में अपने नीट की तैयारी जो है मेरे को करनी है, और मेरे को तो भाई जब भी मैं नीट का एग्ज़ाम दूँ गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में मेरी एक सीट तो पक्की होनी ही चाहिए, तो बिल्कुल मैं कहूँगी कि बेटा आप जो है ये वन ईयर वाली प्लान जो है अभी बहुत ही ज़्यादा जो बोलते हैं इफेक्टिव प्राइस है, आप ज़रूर इसको ज्वाइन करें, ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद भी रहेगी। और साथ ही साथ एक और चीज़ बोलूँगी कि टाइम के साथ जो है हमारी ये प्राइस जो है ऑब्वियसली बात है, स्टूडेंट अगर मान लीजिए इंक्रीज़ हो रहे हैं जैसे जैसे, तो ये प्राइस जो है वह भी इंक्रीज़ होगी। और हाँ, ऐसा नहीं है कि समय दर समय मतलब सालों साल मैं इसमें एंट्री देते चलूँ, नहीं भाई, यहाँ पे एक लिमिटेड टाइम पे जो है एंट्री बंद कर दी जाएगी। मतलब मैं लिमिटेड स्टूडेंट को ही लूँगी, बिकॉज कि मैंने शुरू में ही आपको बोल दिया है। क्या बोला है मैंने यहाँ पे, बोला है पर्सनल मेंटोरशिप, और पर्सनल का मतलब होता है कि मैं खुद, अरे भाई इंसान तो एक ही हूँ ना, तो एक ही इंसान जो है आपसे अगर कम्युनिकेट कर पाएगा तो जाहिर सी बात है उसको जो है समय लगता है, ठीक है ना। तो मेरी भी अपनी एक लिमिटेशन है, इसलिए मैं लिमिटेड बच्चों को ही जो है लूँगी, और एक टाइम आने के बाद बेटा ये चीज़ जो है वह क्लोज़ हो जाएगी, तो आपके पास टाइम है। If you are serious then please come and join us, okay. So ये था हमारे आज के वीडियो का एंड। तो आई होप कि आपको सारी चीज़ें क्लियर हुई हो, हो गई होंगी। आई होप कि आपको सारी डाउट क्लियर हो गई होंगी। अगर फिर भी कोई डाउट है तो ये व्हाट्सअप नंबर है ही, आप इसमें बेशक व्हाट्सअप कीजिए, हमारी team as soon as possible आपको रिप्लाई करेगी, एज सुन एज पॉसिबल आपको रिप्लाई करेगी। तो मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep learning and bye bye.